18 साल से माता पिता को तलास कर रही गुमला की एक बेटी पुली से मांगी मदद सही सुना आपने गुमला की एक बेटी 18 साल से अपने माता पिता की तलास कर रही है वो अपनी माता पिता से मिलना चाहती है ये एक बार उनके हाथों से खाना खाना चाहती है दरसल 10 साल की उम्र में मानो तसकरों ने उसे दिल्ली में बेज दिया था मानो तसकर गरीब लाचार बच्चों को बड़े सहरों में बेज देते हैं जहां उन्हें दूसरे के घरों में काम करने के लिए भेज दिया जाता है अब उसकी उम्र 28 साल है 18 साल बाद वह गुमला लोडी है और अपने माता पिता की तलास कर रही है हलाकि इस 18 साल में हर दिन वह अपने माता पिता वह परिवार के सदस्यों के बारे में सोस्ती थी और मिलना चाहती है उसने गुमला पुलिस से मदद मांगी है ताकि उसके परिवार से मिलाने में पुलिस उसकी मदद करे 28 वर्से इस यूती ने बताए कि जब वह 10 साल की थी तब उसे मानो तसकरों ने दिल्ली में बेश दिया और उसके साथ घर में काम कराय जाता था जिसके बाद उसी मानों तसकरों ने दो और लड़की को लाकर वहीं बेच दिया, जिन दो लड़कियों को बेचा, उनसे उसकी दोस्ती हो गई. वे दोनों लड़की भी गुमला के राइडी परकंड की थी, जिसके बाद वह कई घरों में काम करते करते बड़ी हो गई. सहलियों की मदद से 2020 में उसकी मुलकात गुमला जीले के राइडी प्रकर्णिवासी एक युवक से होई फिर दोनों प्यार करने लगे और फिर दोनों ने साधी कर ली अब इस यूती का एक बेटा भी है यूती ने बताई कि सिम्डेगा जीला के सारू गुड़ा गोरकेरा गाओ की एक मानो तसकर ने उसे दिल्ली में ले जाकर बेच दिया था दस साल की उम्रे में बेचा गया तब से वह दिल्ली में अलग-अलग घरों में काम करते हुए बड जिस कारण मुझे गाँ वच्छेत्र का पूरा नाम मालूम नहीं है काफी समय से माता पिता की तलास कर रही हूँ उसने एसपी के नाम आवेदंदे कर अपने माता पिता को खोजनी की गुहार लगाई है गड़वा सहर का बिश्वसरी इलेक्ट्रोनिक्स परतिस्ठान स्री राम इलेक्ट्रोनिक्स लेकर आया है तेवार धमा का ओफर आईए और उधार ले जाईए जीरो परसेंट ब्यास पर असान एमाई के साथ अपने पसंद का कोई भी इलेक्ट्रोनिक्स समान पाई एलेडी, फ्रेज, वासिंग मशीन और आरो आकर्शक दामों पर हमारा पता है गड़वी मंदिर मेन रोट गड़वा अधिक जानकारे के लिए अभी फोन करे